असलाम अलेकूम वियर्स उमेरियन किचन में विलकम बैक और आज उमेरियन किचन एक बहुत जबरदस्ट इम्यूनिटी बूस्टर टिंजिल हर्बल टी लेकर आया है और यह टी बहुत ज़्यादा सिंपल और बिलकुल एक अच्छे तरीके से एक इम्यूनिटी बूस्टर है और डिफरल जो डिजीजिस होती है जैसे आजकल हमारे बहुत ज़्यादा इलर्जिकल इशू है और यह किसी की लंग्स की प्रोबलम है यह एस्थेमैकिक इशू है औ जो इस्थेमेटिक प्रोबलम है उसके लिए जिंजर बहुत ज्यादा अच्छा है और यह सिनेमन स्टीक है जो गले की प्रोबलम होती है जिसमें गला कभी-कभी जैसे में जो हुद इलर्जिकल पेशेंट हूम है कि उसमें आपको सूधिंग देता है गले को और यह क्लोव इन इंग्रिजेंट से मिलके बहुत अच्छी इम्म्यूनिटी बूस्टर बनेगा और इसमें सबसे पहले मैंने टू कप ले ले लिया है और मैंना सॉस पर में अलड़ी डाल दिया है अब मैं इस इट सब तो यू के आप यह जो जिंजर है इसको आप क्रश करें या काशों मैं कर लें तो मैं अच्छा सा जूस इसका निकल जाए यह इस तरह मैं प्रश करके थोरा सा डालती हूं यह बहुत अच्छा अच्छा अफेक्टिव है क्योंकि मुझे काफी गले की अच्छी में रहते हैं मौस्टी लोगों को लेजिकर इसे हैं और यह वान इंच की तक्र जो मेरा वोटर है वो वन कप रह जाए अल्मोस्ट टेक्स 10 मिनिट लेगा और इसको अच्छे से बॉयल करना है और इसके बाद भी लाप से मिलते हैं जो एर्ज यह देखें आर्मोस्ट एक कप पानी पुश्क हो गया अब इसमें थोरा सा यह पिंच ओफ यह सबस चाय जो है पिशावरी कहवा अगर प्रास पिशावरी कहवा नहीं है तो आप यूस कर सकतें टी बैक इसको बसकाने भाब देनी है इसके पतिया खिल जाएंग हमारा जिंजर हर्बल कहवा रेड़ी है बहुत एजी रेसिपी और बहुत यूसफुल रेसिपीज है इसके अंदर बहुत कम इंग्रीडियंट्स बहुत ज्यादा बेनिफिशल और जरूरी नहीं है कि करोना के लिए ही हम लोग यह कहवा पीएं हमें आल्मोस्ट मिंटर में रात के टाइम बेट टाइम पर यह कहवा पीना चाहिए जिनको इलर्जिकल इशू भी है जिनको एस्थेमेटिक प्रॉप्लम भी है मेडिकली यह बहुत फिट और अच्छा कहवा है लेस इंग्रीडियंट और सो मैनी बेनिफिट्स जजाक अल्ला अल्ला अफिस डे बलेस्